इस्राइल ने ओक्टूबर अटैक की चेतावनी दी है। आपको बता दे कि इस्राइल के प्रधान मंद्री नेतन्याहू ने संउत राष्टु में इस तरह की बातें की हैं, इस तरह की आश्रंका जताई है जो की एक बड़ी चेतावनी है अटैक की। बेरुत की चार अगस्त की घटना आपको याद होगी इसी साल चार अगस्त को बेरुत बंदरगाह को इस तरह से धमाके से दहला दिया गया कि लगभग आधा शहर इसकी चपेट में आ गया और आधा शहर इसमें तबाह हो गया नस्तनाबूत हो गया तो इसे तरह के एक अक्टूबर अल्टिमेटम की बात सामने आई है क्या है ये आपको बताते हैं तफसील से जुलाई में इरान के अट्मी अज्डे पर अटेक अगस्त में बेरुत के बंदरगाह पर धमाका सितंबर में लेवनान में आतंकी अड़ा ध्वास्त अब इज्राइल का अक्टूबर अल्टिमेटम अक्टूबर में बड़े धमाके के लिए तायार रहना चार अगस्त को लेवनान की राजधानी बेरुत के वंदरगाह पर हुआ ये खौफनाग धमाका आप नहीं भूले होंगे इस धमाके स्याधा बेरुत शहर नेसना बूत हो गया था धमाका तीन हजार टन अमोनियम नाइट्रेट के जखीरे में हुआ था जिसे गोदाम में आठ सालों से चिपा कर रखा गया बेरुत के उस धमाके में तीन लाख लोग बेघर हो गए थी चार हजार लोग घायल हुए थे और दोसों से ज़्यादा जाने चली गया उस धमाके के पीछे तब इस्राइल का हाथ बताया गया थे इस्राइल ने तब इस दावे को खारिज भी किया था और ये दावा भी किया था कि धमाके वाली जगय पर लेबनान के आतंकी गुट हिस्बुल्ला के हत्यारों का सीक्रेट अज्डा भी था और उसके कारए बेरूत में फिर बड़ा धमाका हो सकता है फिर इसरेल ने उनको चतावनी दी है कि कुछ आप लोग हरकत कर रहे हैं हेजबुल्ला इरान के तरफ से मदद से इसरेल को अटैक करने के लिए तो ये चतावनी दी है ये शहाद हो सकता है क्योंकि एक मिसाइल है C802 लेबनाओन के हेजबुल्ला को पता है इसको कैसे चलाते है और वो जहाद पाकिस्तान के जहाद में भी है चीन के जहाद में भी है इरान के पास भी है और हेजबुल्ला के पास भी है नेतन्याहू ने ये बयान कहीं इधर उधर नहीं बलकि UN में दिया है ऐसे में सवाल उठ रहे हैं कि क्या बेरूत में अक्टूबर में फिर बड़ा धमाका होने वाला है इसराइल ने बेरूत में जिज जगह पर हिजबुला के आतंकियों के खुफिया गोदाम होने का जिक्र किया है कहीं वो उसे ध्वस्त करने की रड़नीती तो नहीं बना रहा है इसराइली प्यम के बयान को हालांकि आतंकी संगठन हिजबुला ने खारिस कर दिया लेकिन इसराइल से पहले अमेरिका भी दावा कर चुका है कि इसराइल पर रहरकर मिसाइल अटेक करने वाले आतंकी संगठन हिजबुला ने यूरोप में भी कई देशों में जगह जगह इस पोठकों का खुफिया गोदाम बना रखा है इस ख़बर के सामने आने के बाद अमेरिका ने हिजबुला गुट पर बैन लगाने के लिए अंतर राष्टिये मंचों पर दवाव बनाना शुरू कर दिया था और इसराइल ने हिजबुला के ठिकानों को चुन-चुन कर साफ करने की कसम लिए था इसरेल और लिबनान में बड़ी दुश्मनी है और इस दुश्मनी से वो उन्होंने पहले भी अटैक किया है इसरेल को लेकर अब इसरेल ने चितनावनी दी है के हिजबुला को और वहां एक आगमी लेगी थी बेरूट में सब्टेम्बर दास तारीक को उनका बड़ा नु यही वज़ा है कि यूएन में इसरेली पीम नेतनियाहू के बयान के बाद लेवनान में कई इलाकों में चॉक्सी बढ़ा दी गई और डर के बीच सवाल गहरा रहे हैं कि बेरूट के लिए अक्टूबर धमाकेदार तो नहीं होने वाला है बीरो रिपोर्ट सी मिडिया जन्ग हो सकती है और जब से इसराइल ने इस अक्टूबर अल्टिमेटम के बारे में कहा है तब से पूरी दुनिया इतनी चौकस क्यों हो गई है सबकी नजरे इन पर क्यों टिकी हुई है ये बड़ा सवाल है तो साथ ही उस जन्ग में जिसकी हम बात करें 2006 की इसमें जन्ग की पीछे उसका मकसद क्या होता है मकसद होता है कि उस पर सीधा सीधा कोई वार ना कर सके और 2006 की जिस जन्ग की हम बात कर रहे हैं उस जन्ग में हिजबुल्ला ने इसराइल पर लगतार मिसाइले दागी थी और इसराइल मानता है कि हिजबुल्ला के पास अभी भी बड़े पैमाने परविस फोटक मौझूद हैं जो कि इस तरह के हमले कर सकते हैं और इजराइल अमेरिका के मुताबिक इरान के इशारे पर इजबुल्ला दुनिया में कहीं भी आतंकी हमले कर सकता है इस वज़ा से पूरी दुनिया को इसको लेकर चौकस रहना होगा जिसमें भारत को भी चौकस रहने की जरूरत है